क्या शारुख खान और राजकुमार हिडानी की डंकी अब नाई डेट पर रिलीस होगी ऐसा हम नहीं बलकि फैंस कह रहे हैं और इस बात का सबूत PBR सिनेमास की वेब साइट दे रही है जीहां खबरों की माने तो कहा जा रहा है कि शारुख खान की डंकी अब 22 दिसंबर को र राशी है जो फिल्म की कमाई में चार चान लगा देने वाली है दरसल सोशल मीडिया पर एक स्क्रीन शॉट धडलने से वादल हो रहा है यह स्क्रीन शॉट PBR सिनेमा की वेब साइट का है जिसमें यह लिखा हुआ है कि टंकी 22 को नहीं बलकि 25 दिसंबर को दस्तक देगी ऐस शहा, परिक्षित, सहानी और विकी कोशल भी दिखाई दे रहे हैं इस स्क्रीन शॉट के सामने आने के बाद हमने भी अपनी जाच परताल की और PBR सिनेमा की वेब साइट पर जाकर देखा कि ऐसा सच में है या फिर यह किसी सालार फैन ने एडिट कर डाला है लेकिन आपकी जानकरी के लिए बता दे की वाकए PBR सिनेमा की वेब साइट पर फिल्म की ओफिशल रिलीस देट बाइस नहीं बलकि 25 दिस्टमबर बताए जा रही है यानि की ठीक और खास क्रिस्मस वाले दिन हालकि PBR के लावा पेटियम और बुक माई शो आधी जैसे एप्स पर फिल्म 22 दिसंबर कोई की रिलीस होगी ऐसा नसर आ रहा है ऐसे में फिल्म के रिलीस डेट पर फिर से konfusion कहरा गया है फैंस असमंजस में आ गए हैं कि कौन सी रिलीस डेट सही है और कौन सी गलत है किस ख़बर में सच चाइए और कौन सी ख़बर जूटी है इसकी एक वच्छा ये भी है क्योंकि मेकर्स की तरफ से अभी तक आधिकारिक तोर पर फिल्म के रिलीस डेट की अनॉंस्मेंट नहीं की गई है डंकी के फर्स डॉप में भी फिल्म को लेकर दिस क्रिस्मस लिखा गया है वहीं जो पोस्टर सामने आया है उसमें भी क्रिस्मस 2023 ही लिखा है यानि की इतना तो पक्का है कि फिल्म क्रिस्मस पर ही रिलीस होगी लेकिन किस तारीक को आईगी इसको जाने के लिए आपको और हमें दोनों को ट्रेलर का वेट करना होगा क्योंकि कयास लगा जा रहा है कि फिल्लर रिलीस से पहले मेकर्स फिल्म के रिलीस देट को रिविल्ट नहीं करना चाहते हैं वैसे आपका टंकी के पोस्पॉन होने और इस नई रिलीस देट को लेकर आई ख़बर पर क्या कुछ कहना है शिर कीज़ेगा अपने जवाब हमारे साथ नीचे कॉमेंट सेक्शन में